व्रत के लिए साबूदाना भिगोना भूल गए हैं तो चलिए फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसमें आपको साबूदाना को भिगोने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है और बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट आज एक बढ़िया सी रेसिपी बनाएंगे। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। तो चलिए झट से बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कप बड़े दाने वाले साबूदाना लिया है। आप चाहे तो छोटे दाने वाले भी यहाँ पे ले सकते हो। अब इस साबूदाने को हमें धोना नहीं है तो इसमें जो गंदगी उसे साफ़ कैसे करेंगे, एक किचन टॉवल इस तरीके से आपको ले लेना है और साबूदाने को इसके ऊपर इस तरीके से डालकर अच्छे से फैला देना है और एक साइड से इसे इस तरीके से पोंछ लेना है। दो तीन बार इस प्रोसेस को इस तरीके से करें, सारी जो गंदगी है वो इस टॉवल में रह जाएगी और बढ़िया से साबूदाना हमारा साफ़ हो जाएगा। अब उसके बाद मैंने मिक्सी में बिल्कुल अच्छे से इसे पीस लिया है। देख सकते हैं बढ़िया से ये पाउडर हो गया है। बिल्कुल फाइन पाउडर यहाँ पे आपको बना लेना है। आप चाहे तो साबूदाना को थोड़ा सा भून भी सकते हैं, उससे और भी फाइन यहाँ पे पाउडर आपका बन के रेडी हो जाएगा। उसके बाद बाइंडिंग के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो उबले हुए आलू। आलू को मैंने ठंडा कर लिया है। ठंडा करने के बाद आलू को इसमें ऐड करें। अब एक ग्रेटर की मदद से आलू को अच्छे से आपको ग्रेट कर देना है। हाथ से मैश ना करें, इस तरीके से ग्रेटर की मदद से ही इसे ग्रेट करें। अब देखिए दोनों आलू को मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है। अब इसे थोड़ा सा तीखा और चटपटा बनाने के लिए इसमें सारे मसाले हम ऐड कर देंगे। पहले यहाँ पे मैं ले रही हूँ काली मिर्च, 10 से 12 काली मिर्च को इस तरीके से मैंने कूट लिया है, इसे ऐड कर देंगे। उसके बाद ऐड करेंगे बहुत सारा धनिया पत्ता, बढ़िया सा फ्लेवर इसमें आता है। अब इसके बाद जाएगा नमक, सेंधे लवण यहाँ पे आप ऐड करें क्योंकि उपवास के लिए बना रहे हैं। अब यहाँ पे जीरा 1 टेबलस्पून जीरा ऐड, जीरा ऐड कर देंगे। अब इसे और थोड़ी सी तीखी बनाने के लिए मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ ग्रीन चिली। उपवास में थोड़ा सा तीखा खाना अच्छा लगता है, इसलिए आप अपने हिसाब से यहाँ पे चिली ऐड करें। अब इसमें आपको पानी यहाँ पे बिल्कुल ऐड नहीं करना है क्योंकि जो आलू है ना उसमें बहुत सारे मॉइस्चर होते हैं। अब आलू को अच्छे से साबूदाने का जो पाउडर है अच्छे से इसे हमें इस तरीके से मिला लेना है। उसके बाद अगर ज़रूरत पड़े यहाँ पे हम पानी का यूज़ करेंगे। देखिए बढ़िया से एक डो हमारी बन के रेडी हो गया है। अब इसमें मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है और यहाँ पे आप देख सकते हो। अब इसे हमें 10 से 15 मिनट इसे ढक के रख देना है ताकि अच्छे से ये साबूदाना फूल जाए। अब इसके बाद इसे थोड़ा सा क्रंची बनाने के लिए मैं ले रही हूँ भुनी हुई मूंगफली। इसका छिलका हम निकाल लेंगे इस तरीके से। उसके बाद मिक्सी में बिल्कुल दरदरा इस तरीके से आपको पीसना है, बिल्कुल फाइन इसे ना पीसें क्योंकि ये जो टिक्की हम बना रहे हैं ना इसके ऊपर अगर ये थोड़ा सा दरदरा रहेगा तो खाने में बहुत ही बढ़िया लगेगा। अब यहाँ पे हमारा डो भी बिल्कुल बढ़िया से फूल चुका है। इसे थोड़ा सा हम देख लेते हैं। देखिए इस तरीके से।
अब इसके बाद हमें इसे थोड़ा सा चेक करना है कि हमें इसमें पानी डालना है या नहीं। तो एक थोड़ा सा इस तरीके से पोर्शन आपको लेना है और हाथ से इस तरीके से आपको एक बॉल बना लेनी है। अगर बॉल में क्रैक्स आ रहे हैं तो आप इसमें थोड़ा सा यानी कि एक या दो टेबलस्पून पानी ज़रूर से डालें। उसके बाद अच्छे से इसे बढ़िया से आपको मसल लेना है। देखिए इस तरीके से आपको बढ़िया से और एक बार इसे मसल लेना है ताकि हम जो टिक्की बनाएं उसमें कोई क्रैक्स ना आए। अब इसके बाद मूंगफली को हमें इसमें ऐड कर देना है और बढ़िया से इसे अच्छे से मूंगफली के साथ इस तरीके से मसल लेना है। अब हमारा डो बिल्कुल बन के रेडी है। आप जितना बड़ा आप टिक्की बनाना चाहते हो उतना बड़ा यहाँ पे आप थोड़ा-थोड़ा बॉल्स ले और हाथ से इस तरीके से गोल गोल इसे इस तरीके से चलाते रहें। और देखिए इसे हाथ से इस तरीके से प्रेस करें दोनों हाथ से और इसका जो साइड वाला पार्ट है ना, धीरे धीरे इस तरीके से आपको गोल गोल करके इस तरीके से रोल बना लेनी है। बढ़िया से एक राउंड शेप इसे दे देना है। देखिए बढ़िया से टिक्की हमारे बन के रेडी है। अब सारे मैंने यहाँ पे बना लिया है, तो चलिए इसे फ्राई करने की ओर। आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन हम इसे आज शैलो फ्राई करेंगे, इसलिए मैंने फाइव टेबल स्पून यहाँ पे घी या फिर ऑयल जो भी आप खाते हैं व्रत में वो यूज़ कर सकते हैं। आप एक एक करके सारे टिक्कियों को हम इसमें ऐड कर देंगे और तीन से चार मिनट लगते हैं। अब इसे धीरे धीरे करके आपको उलट पलट करके बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक और गैस का फ्लेम जो है ना उसे लो मीडियम पर ही रखें। देखिए बढ़िया सी हमारी टिक्की बनके रेडी है और दोनों साइड से बढ़िया से कलरफुल हो गए, यानी कि गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब चलिए गर्मा गर्म ही इस टिक्कियों को हम सर्व करते हैं। जो भी आप खाते हो यानी कि चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हो, बहुत ही बढ़िया लगता है। और इसका ऊपर वाला पार्ट सुन सकते हैं कितना क्रिस्पी बना है और अंदर वाला मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, बिल्कुल सॉफ्ट बनता है और खाने में बहुत ही बढ़िया आता है। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं और एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।